Good morning, good morning. शुरुआत 10 कदम आज़ादी के इस ट्यूटोरियल में अब हम बात करेंगे स्टेप नंबर 6 के बारे में, जिसे हम कहते हैं स्पॉन्सर। अभी तक हमने 5 स्टेप के बारे में जाना है। मैं चाहूंगा कि आप मेरे साथ रिपीट करें वो 5 स्टेप कौन-कौन से हैं। Step number 1, yes, support chart. Step number 2, goal setting. Step number 3, prospect list. Step number 4, self use. And step number 5, share. यदि आप इन पांचों स्टेप्स को सीक्वेंशियली करते आ रहे हैं तो बहुत सारे लोग आपके साथ ज्वाइन होंगे, आप उन्हें स्पॉन्सर करेंगे। लेकिन स्पॉन्सर करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपने उन्हें अपना अपलाइन एमसीए नंबर दे दिया। नो, स्पॉन्सर करने का मतलब ये है कि उस व्यक्ति की Modicare में शुरुआत करवाने तक की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है। जब हजारों लोग Modicare के ओवरसीज कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं जिन्हें Modicare स्पॉन्सर करता है, तो ये Modicare की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि उन हजारों ओवरसीज कॉन्फ्रेंसेस के पार्टिसिपेंट्स यानी कि आप की सारी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो, आप सही तरीके से प्लेन को बोर्ड करें, होटल में चेक इन करें, आपके passports, visa form, all formalities are fully completed, ताकि कोई भी दिक्कत या परेशानी आपको ना आए। उसी तरह से जब हम किसी नए प्रोस्पेक्ट को Modicare में स्पॉन्सर करते हैं तो उन्हें शायद सारी फॉर्मेलिटीज के बारे में ना पता हो। ये एज अ अपलाइन हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि हम उन्हें गाइड करें और उनकी सारी फॉर्मेलिटीज को पूरा करवाएं। तो सबसे पहले उनका केवाईसी डॉक्यूमेंटेशन पूरा कराएं, नो योर कस्टमर डॉक्यूमेंट्स, जिसमें कि बहुत जरूरी है ID proof document and address proof document. As per the rules, यदि within 30 days of joining एक न्यू ज्वाइनी अपने केवाईसी डॉक्यूमेंट सही तरीके से सबमिट नहीं करवाते हैं तो उनका एमसीए नंबर टर्मिनेट भी हो सकता है। सेकंड, उनका एनईएफटी डिटेल सबमिट करवाएं, क्योंकि 9th of every month bonus transfer होता है, लेकिन उसी के बैंक अकाउंट में बोनस ट्रांसफर होगा जिनका एनईएफटी अपडेटेड है। इमेजिन करें आपके न्यू ज्वाइनी ने बिजनेस किया और उनका बोनस बना, लेकिन क्योंकि एनईएफटी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट नहीं थी तो बोनस उस महीने ट्रांसफर नहीं हुआ। तो कैसा फील करेंगे वो? या नॉट वेरी गुड। सो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उन्हें पूरा गाइड करें और उनका एनईएफटी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करवाएं। थर्ड, पैन डिटेल्स अपडेट करवाएं।
क्योंकि अगर पैन डिटेल Modicare के सिस्टम में अपडेटेड है तो उनका सिर्फ पाँच परसेंट टीडीएस कटेगा, अदरवाइज उनके बोनस के ऊपर बीस प्रतिशत तक टीडीएस कट सकता है। फोर्थ, उनका first order under the loyalty programme execute करवाएं और उन्हें कौन से प्रोग्राम में इनवाइट करेंगे? यस, शुरुआत दस कदम आजादी के, and then you support and lead them. Support करने का मतलब ये नहीं है कि आप उनका काम करेंगे, सपोर्ट करने का मतलब ये है कि आप उन्हें काम करना सिखाएंगे। So with this I thank you very much. Next tutorial में हम बात करेंगे कि आपने अपना स्ट्रक्चर कैसे बनाना है ताकि आप मैक्सिमम इनकम Modicare से अर्न कर पाए। Thank you and see you in the next tutorial.